हाँ जी, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से PRABODH CLASSES में आप सभी प्यारे मित्रों का। तो आज बहुत दिनों बाद में हम लोग मिल रहे हैं और आज पशु परिचर जो भर्ती जिसके आवेदन ऑलरेडी फिल हो चुके हैं उन लोगों के लिए ये वीडियो है, ये कक्षा है और बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मैं विश्वास दिलाता हूँ कि इसको, इस कक्षा को पूरी की पूरी देखने के बाद आप लोगों को इतना तो समझ में आ जाएगा कि क्या होता है पशु परिचर, कैसे इसकी पूरी की पूरी तैयारी करनी है। अब अगर आप लोगों ने आवेदन फिल कर दिया है तो अब अपने पास कितना समय बचा है, कितने समय का यूटिलाइज किस प्रकार से करेंगे, कितने टोटल फॉर्म भरे गए हैं, यानी कि आपको ये तो पता होना चाहिए ना कि कितने लोगों के साथ आपका टाका भिड़ने वाला है, आपकी लड़ाई कितने लोगों के साथ है, तो आपको ये पता होना चाहिए। आपको ये पता होना चाहिए कि आपकी परीक्षा तिथि क्या है। आपको ये भी पता होना चाहिए प्यारे मित्रों कि आपकी सफल रणनीति क्या होनी चाहिए जिससे आप इस जॉब को, इस प्रतियोगी परीक्षा को क्रैक कर सके और अपने जीवन में पहली नौकरी का सुख आनंद ले सके। तो हम लोग बात करते हैं इसके बारे में। जी हाँ, ये केवल और केवल उन लोगों के लिए है जो पशु परिचर भर्ती 2024 का फॉर्म फिल कर चुके हैं और उनके लिए आज एक मोटिवेशन भी मान लो और उसके लिए सब कुछ आप लोग मान लो। तो हमें ये पता होना चाहिए कि किस प्रकार से क्या होने वाला है। अब देखो, अपनी आज के जो मुद्दे हैं वो ये मुद्दे हैं, ये तीनों ही आपके सामने लिखे हुए हैं। इन तीनों ही मुद्दों के बारे में चर्चा करेंगे हम लोग। कौन-कौन से मुद्दे हैं एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले देखो, परीक्षा की दिनांक क्या होगी। आप में से कई लोगों को पता चल गया होगा, आरएसएसएमबी ने अपना कैलेंडर जारी किया है। उस कैलेंडर में साफ-साफ परीक्षा की तिथि लिखी हुई है, ठीक है। उसके बाद बात करें कुल कितना फॉर्म भरे गए हैं, कुल कितने फॉर्म अब तक फिल हुए हैं, ये भी हमें पता होना चाहिए ताकि हमको पता रहे हैं कि किस किस के साथ जो है अपना जो है जंग होने वाली है, लड़ाई होने वाली है, ठीक है। फिर सिलेक्शन के लिए कितने अंक मैं लेके आऊं सर, सिलेक्शन के लिए कितने अंक लेके आऊं कि मेरा सिलेक्शन हो जाए, ये भी गारंटी होनी चाहिए। भाई 150 नंबर का पेपर है तो मैं कितने अंक लेके आ जाऊं जिससे मेरा सिलेक्शन हो जाए। अब मैं एक एक करके सभी चीजों पे बात करने वाला हूं। सबसे पहले दिनांक के बारे में तो देखो, ये एक समय सारणी है और इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूं आपके सामने। अपने काम की चीज केवल और केवल आज के दिन के लिए पशु परिचर भर्ती, जिसको मैं थोड़ा सा बड़ा करके आप लोगों को दिखाने वाला हूं। ये आ गया, चलो ये देखो पशु परिचर भर्ती। ताजुब की बात ये भी है कि ये नॉन सीटी है, देखो मुझे कहीं ना कहीं सीईटी से थोड़ा सा झिझक इसलिए लगा क्योंकि कुछ लोगों ने पिछली बार सीईटी को बहुत ज़्यादा लाइटली लिया और कई लोग सीईटी पास भी नहीं कर पाए, तो किसी ने फॉर्म भी फिल नहीं किया, तो किसी ने एग्ज़ाम भी नहीं दिया। तो इस बार जिस जिस इसके सीईटी क्लियर है या फिर सीईटी जो है पास कर ली है उन लोगों ने, तो उनके लिए ये जो ऊपर जो भर्तियां है ना ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो इनके बारे में अगर कॉमन एक वीडियो बनानी हो तो मुझे कमेंट करके आप लोग बताना जरूर। और ये पशु परिचर की जितनी बुक्स आती है, बुक्स के बारे में मैं वीडियो लेके आऊँगा, अगर आपको चाहिए तो कमेंट करके बताना, ठीक है। तो यहाँ हमारे पास क्या आया, देखो चार दिन तक यहाँ पे परीक्षा होनी है, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस सितंबर 2024, यानी शनिवार से लेके मंगलवार तक चार दिन तक आपकी परीक्षा होगी। पशु परिचर की परीक्षा कितने दिन? चार दिन तक होगी। तो आपके पास कितने मंथ बचे हैं? अभी कौन सा चल रहा है? फरवरी चल रहा है भाई, फरवरी चल रहा है, हम लोगों को सितंबर तक जाना है, तो सितंबर तक के बीच के महीने जोड़ लीजिए, कितने दिन आपके पास बचे हैं ये भी आप लोग लगा लीजिए। अगर अभी तक सिर्फ आप लोगों ने फार्म ही भरा है ना और आप लोगों ने तैयारी शुरू भी नहीं की है, हालांकि कई लोगों ने तैयारी शुरू भी कर दी है लेकिन तैयारी शुरू भी नहीं की है, फिर भी आप इन दिनों में जो है इस परीक्षा को आसानी से क्रैक कर सकते हो, उनसे भी आगे निकल सकते हो। ये कोई बड़ी बात नहीं है, कोई बहुत बड़ी परीक्षा आप लोगों के बीच में है नहीं, है ना। इतना जो लोड लेने वाली जो बात होती है ना, जैसे ग्रेड फर्स्ट वालों के लिए है ना, और असिस्टेंट प्रोफेसर वालों के लिए, उनके लिए थोड़ा सा समय की आवश्यकता होती है ग्रेड सेकंड वालों के लिए, क्योंकि उनका सिलेबस ही आप लोग देख लो जी, कोचिंग वाले आठ दस महीने में पूरा करवाते हैं, फिर उसके बाद में उसको रिवीजन करना पड़ता है, है ना, रिवीजन के बाद में फिर कंटेस्ट भी करना पड़ता है, ठीक है। तो फरवरी से आपके पास कौन कौन सा महीना बचा यहाँ पे, एक तो आपके पास मार्च बचा, ठीक है, इसके बाद में अप्रैल बचा आपके पास, अप्रैल मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ अप्रैल, फिर उसके बाद में बताओ अप्रैल, मई, फिर जून, फिर उसके बाद में आपके पास जुलाई, फिर उसके बाद में आपके पास अगस्त, और फिर अगले महीने में आपका एग्जाम है। तो यानी कि कितने महीने बचे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ठीक है, छह महीने बचे हैं। छह महीने में आराम से तैयारी कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। छह महीने में कितने दिन हो गए, छह त्रि अठारह, मतलब कि आपके आपके पास लगभग 160 दिन बचे हैं। मैं तो ये मान के चलता हूँ क्योंकि फरवरी तो लगभग वैसे भी निकल चुका है, तो लगभग 160 से 170 दिन आपके पास है अभी तक। तो अगर एक दिन का आप लोग एक यूनिट भी करते हो तो भी कंप्लीट हो जाएगा आपके पास। अपने पास सिलेबस के रूप में है क्या, है ना। अब देखो अगला जो अपना टॉपिक था आज का वो था कि कितने अंक में लेके आ जाऊं जिससे कि मेरा सिलेक्शन हो जाए। सबसे पहले इसके बारे में अगर आप लोगों को पता नहीं हो ना तो थोड़ा सा हम लोग इसके बारे में पढ़ लेते हैं सिलेबस को, है ना, कोशिश करते हैं। देखो हाँ, देखो यहाँ पे आपके पास पूरी की पूरी दो पार्ट में पूरा सिलेबस डिवाइड किया है। एक तो 105 अंकों के लिए 105 प्रश्न और एक है 45 प्रश्न 45 अंकों के लिए। टोटल जो पेपर की परीक्षा की जो अवधि होगी वो तीन घंटे होगी। यहाँ पे कुछ नोट है वो आप लोगों ने कई बार पढ़ लिए होंगे, फिर भी मैं बता देता हूँ। पाठ्यक्रम के अनुसार समान अंक वाले बहुविकल्प या वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न होंगे, यानी डेढ़ सौ प्रश्न यहाँ पे आपके आएंगे। उसके बाद आपको एक उत्तर के लिए एक अंक अधिकतम और एक गलत उत्तर के लिए आपको अगर चार गलत उत्तर करते हो तो एक आपके पास जो, जो है सही जो है वो कट जाएगा, ठीक है। और एक और बात ध्यान रखना, अभी जो नियम आया है उसके बाहर है परीक्षा, तो अगर आपके पास ये विज्ञप्ति ऑलरेडी आ चुकी है ना, तो प्रश्न पत्र में न्यूनतम 40% अंक लाना अनिवार्य है, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। तो अभी तक हम तो इसमें सिलेबस में, क्योंकि सीधे सीधे आलोक राज जो आपके आर एस एस एम बी के चेयरमैन है, उन्होंने क्या बोला है कि भाई किसी भी प्रकार से जो है संशोधन नहीं होगा किसमें, पशु परिचर वाले सिलेबस में, तो ये ध्यान रखना आप, है ना। फिर हम बात करें आगे कि परीक्षा का जो मानक स्तर है वो सेकेंडरी एंड दसवीं लेवल के पेपर यहाँ पे आपके पास होने वाले हैं। अब देखो आगे बात करते हैं, ठीक है। पाठ्यक्रम में क्या है आपके पास 105 प्रश्नों में आपको जो है, ये तो कई बार आपको किसी किन लोगों ने बता दिया होगा, तो मैं यहाँ बताने का सिर्फ और सिर्फ ये मोटिव है कि दैनिक विज्ञान की हम लोग एमसीक्यूज बैच चालू करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहले बायो को हम लोग पूरी की पूरी कवर करेंगे। दसवीं तक के जितने भी बायो के प्रश्न आते हैं टेंथ क्लास तक के, उन सबको करेंगे। फिर उसके बाद केमिस्ट्री और फिर उसके बाद में आपके फिजिक्स के भी। तो ऐसा करके हम लोग तीनों को ही एमसीक्यूज के माध्यम से लगभग आपके 1000 एमसीक्यूज जो है मैं लेके आऊंगा, उनमें से आपके प्रश्न कहीं मिलेंगे, तो ध्यान रखना। अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना। फिर उसके बाद मैथ है आपके, मैथ के भी मैं सोच रहा हूँ कि कोई टीचर मिल जाए मुझे, अभी तक मिला नहीं है, तो ठीक है मैं कोशिश करूंगा कि मिल जाए। सामाजिक अध्ययन आपको मैडम पढ़ा देगी पूरी तरह से, उसके एमसीक्यूज लेके आ जाएगी। देखो पढ़ाना तो अब संभव हो नहीं पाएगा, क्योंकि अपने पास अगर कम से कम अगर हम लोग 100 वीडियो भी बनाते हैं पूरे सिलेबस की, तो आपको 100 दिन तो देने ही पड़ेंगे, ठीक है। तो इतने ज़्यादा टाइम हम लोग वेस्ट नहीं करेंगे, 50-60 दिनों में पूरा पूरा सिलेबस कवर करने की कोशिश करेंगे ताकि उसको रिविजन कर सके, है ना। फिर भूगोल, इतिहास, ये सब आप लोग पढ़ते ही आए हो, हर एक परीक्षा में पढ़ते हो, ठीक है। इसके अलावा जो करंट अफेयर है, ये करंट अफेयर के बारे में सोच रहे हैं कि कम से कम 10 प्रश्न करंट अफेयर्स के रोजाना हम लोग लेके आए हैं, ठीक है। तो कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो तब होगा जब आप लोग रिस्पॉन्स देंगे, क्योंकि आप लोग कहीं, अभी मैंने कुछ वीडियोस डाले भी हैं इसमें आपके जो बी पार्ट है 45 अंकों वाला, लेकिन उसमें कोई मुझे रिस्पॉन्स इतना अच्छा मिला नहीं है ना। अगर आप लोग अच्छा रिस्पॉन्स दोगे तो मैं ज़रूर आपके लिए करने की कोशिश करूंगा।
ये पशुपालन वाला। अब देखो मेन मुद्दे पे आते हैं, ये तो आप सबको सबको सब पता है। मेन मुद्दा क्या है ये हम लोग देखने वाले हैं। मेन मुद्दा क्या है कि मैं कितने अंक लेके आऊं। सबसे पहले आपके पास है डेढ़ सौ अंक, डेढ़ सौ, और डेढ़ सौ में से आपको अगर पैंतालीस अंकों को छोड़ दें तो हमारे पास एक सौ पांच अंक तो आपके सब्जेक्ट के बच जाते हैं, जो कि दसवीं लेवल तक के आपको करने हैं। और ये पैंतालीस अंकों को भी अगर हम लोग इंक्लूड करें तो पूरे डेढ़ सौ हो गए। अब देखो यहां से कम से कम मुझे लगता है कि आप लोग आराम से अस्सी नंबर यहाँ से ला सकते हो और हर कोई बंदा ला सकता है, क्योंकि इतने कोई डीपली प्रश्न यहाँ से नहीं पूछे जाएंगे जहां तक मुझे लगता है। फिर बात करें हम लोग यहाँ, तो यहाँ कम से कम आप लोगों को तीस प्रश्न करने पड़ेंगे, कम से कम तीस प्रश्न आप लोगों को अटेंड भी करने पड़ेंगे और सही भी करने पड़ेंगे, क्योंकि पंद्रह और इनमें कोई ज्यादा हार्ड प्रश्न नहीं आते हैं, कोई कहीं मेथोडोलॉजी नहीं है, कोई टर्मिनोलॉजी नहीं है, बिल्कुल सिंपल सिंपल बातें हैं, ठीक है। तो आप लोगों को टोटल दोनों को हम लोग मिला दें तो तकरीबन आपको एक सौ दस नंबर का जो है जुगाड़ यहाँ पे कर लेना है। और मेरे हिसाब से एक सौ दस से और एक सौ पंद्रह का बीच का जो स्कोर है वो सेफ माना जाएगा, क्योंकि यहाँ नेगेटिव मार्केट मार्किंग भी है, बाकी पेपर के लेवल पे डिपेंड करता है। तो कम से कम इतने क्वेश्चन तो आप लोगों को एक सौ बीस या क्वेश्चन अटेंड करने हैं, जिसमें से एक सौ पंद्रह तो आपके बिल्कुल राइट होने चाहिए। आपको समझ में आ रहा है ना कि ये रणनीति आप लोगों को बना लेनी है कि किस यूनिट को मैं कितना वेटेज दूं। और आप लोगों के लिए एक जो है तथाकथित एक वीडियो भी मैं लेके आ जाऊंगा जिसमें किस टॉपिक को कितना महत्व देना है उतना ही पढ़ेंगे। देखो एमसीक्यूज आज की जनरेशन में बहुत ज़्यादा जरूरी है। आज की तारीख में एमसीक्यूज जो पुराने पेपर आए हैं आरएसएसएमबी के एक पेपर को भी मत छोड़ना, सभी पेपर में यहाँ पे भी सॉल्यूशन करा दूंगा, है ना। और लेकिन आप लोगों को उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हर एक वीडियो को देखना पड़ेगा, हर एक कक्षा को देखना पड़ेगा, लाइक करना पड़ेगा, क्योंकि नहीं करोगे ना भाई तो फिर हम लोगों को भी क्या है, जब तक रेस्पॉन्स नहीं मिलता है ना तब तक हम लोग भी मोटिवेट नहीं होते हैं। अब आगे हम लोग एक मेजर पॉइंट जो कि भाई कितने फॉर्म भरे गए हैं, आंकड़ा चौक मत जाना आंकड़ा देख के, ठीक है। बाकी अगर कल किसी ने फॉर्म भरा होगा तो उसको थोड़ा थोड़ा अंदाजा लग गया होगा कि कितने फॉर्म भरे हैं। देखो यहाँ एक फॉर्म हमने कल भरवाया था और ये फॉर्म किसी स्टूडेंट का भरवाया हमने, उसका जो ये लास्ट डिजिट को हम लोग देख लें तो यहाँ से हम लोगों को ये पता चल जाता है कि उन्नीस लाख, लगभग उन्नीस लाख के उन्नीस लाख नौ हजार तीन सौ छियासी हुआ ये नंबर था और ये तकरीबन साढ़े दस बजे ये फॉर्म भरा गया था।
ठीक है। तो कल लास्ट डेट थी साढ़े दस बजे ये फॉर्म तकरीबन भरा गया था। तो उसके बाद अब देख लो आपके पास कितने, यानी कि लगभग बारह घंटे थे और बारह घंटे में लगभग मुझे लगता है कि एक डेढ़ लाख और फॉर्म भर गए होंगे। तो मुझे लगता है कि बीस लाख के लगभग यहाँ फॉर्म टोटल फिल हुए होंगे। बीस लाख, बीस लाख से नीचे तो किसी हालत में नहीं, और बीस लाख से ऊपर आप लोग कितने मान सकते हो, इक्कीस या बाईस लाख मान सकते हो। इक्कीस या बाईस लाख यहाँ पे टोटल जो है फॉर्म फिल हुए हैं, समझ रहे हो। तो आप लोगों को ध्यान ये रखना है यहाँ पे कि इतने ज़्यादा फॉर्म भरे हुए हैं, पद भी आपको पता है कितने हैं, लगभग तकरीबन छह हज़ार पद है, बढ़िया पद है। कोई यहाँ पे बीस लाख का नहीं सोचना, क्योंकि इनमें से अधिकतर वो है जिनको अनुभव नहीं है, पेपर्स का अनुभव नहीं है। कोई भाई कोई फैक्ट्री में काम करने लग गया, दसवीं पास है तो उसने फॉर्म लगा दिया कि हाँ ठीक है लगा देते हैं यार, अपने बाप का क्या जा रहा है। तो ये वाली बातें चल रही है। तो कोई ग्रेड फर्स्ट की कर रहा है तो उसने फॉर्म लगा दिया है। तो इनमें जो इसी की तैयारी करने वाले हैं वो मुझे मोटा मोटी तीन चार लाख लगते हैं। अब तीन चार लाख में से तो आप लोग जो है वो आराम से पार पा सकते हो, मेरे दी हुए गाइडेंस के अनुसार करते हो ना, तो गारंटी देता हूं कि सिलेक्शन भी होगा और अच्छे नंबरों से होगा। तो आज की एक कक्षा बड़ी हो गई है, लेकिन बहुत ज़्यादा उपयोगी है। अपने दोस्तों के साथ जरूर भेजना, अपने भाई, छोटे भाई बहन अगर कोई तैयारी कर रहा हो तो उसको जरूर भेजना। अब कक्षाएं फिर से रेगुलर रहेंगी, मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि दस, लगभग सात आठ दिन से कक्षाएं तो डल रही थी, लेकिन हम लोग एबसेंट थे, है ना। तो हमारे वहाँ चल रही थी श्री श्याम की प्राण प्रतिष्ठा, तो उसमें मैं व्यस्त था भाई, है ना। तो अब बाबा श्री श्याम जो है जल्दी से हमारे, हमें भी आगे बढ़ाएगा और मेरे जो जितने भी देखने वाले दर्शक हैं उनको भी आगे बढ़ाएगा, ऐसी मेरी कामना है। अगर आप लोगों को ये कक्षा पसंद आए तो कमेंट में जय श्री श्याम जरूर लिख देना। मिलते हैं अगली कक्षा में, तब तक के लिए राम राम साहब, जय श्री श्याम।